आप लोग आप सोच रही होंगे कि मैं सोच क्या रही हूँ तो मैं ये सोच रही थी कि आज के लिए मैं कौन सी रेमेडी किस स्किन टाइप के लिए शेयर करूँ एट लास्ट मैंने ये डिसाइड किया चलिए आज एक ऐसी रेमेडी आपके साथ इस वीडियो में शेयर करते हूँ जो आल स्किन टाइप के लिए सूटेबल हो जिसे हर कोई फॉलो कर सकता है चाहे नॉमल स्किन टाइप है या फिर ओईली स्किन टाइप है या फिर ज्राय स् माघ,Polution को फडाना छाते हैं तो आप से फॉलो कर सकते हैं अगर आप अपनी स्किन को क्लियर करना चाहते हैं, चाहते हैं कि वो साइड आप पहेजिंक चहरे पर आने लगे हैं ये फाइन लाइन रिंकल्स, डर्क सपोट्स उनको क्यूर कर सकते अगर आप इन सबी steps को thoughtfully follow करते हैं तो आईए जानते हैं क्या है ये magical steps और कैसे आप इनसे एक best of skin पा सकते हैं So hello friends, welcome back to my channel mom and the mirror और मैं हूँ Pooja मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने youtube channel पर तो सबसे पहले बताइए आप सब कैसे हैं मैं उमीद करती हूँ आप सब बहुत जादा अच्छे होंगे अगर आप इस channel पर पहली बार आये हैं तो बिना subscribe किये जाएंगे तो आपका ही loss है देख लीजेगा भई क्योंकि यहाँ पर मैं बहुत ही जादा बहतरीन और easy remedies share करती रहती हूँ जिनको use करके मेरा ये youtube परिवार बहुत जादा खुश है आज की वीडियो में मैं आपके साथ share करने वाली हूँ बहुत ही simple steps with very simple ingredients जिसे की आप पा सकते हैं एक clean and clear skin जी हाँ ये जितने simple है उतने ही powerful ingredient है जो कि magically work करेंगे आपकी skin पर तो चलिए देख लेते हैं कि मैंने क्या किया है without any more delay let's get started तो first step face cleansing के लिए हम त्यार करेंगे अपना DIY face cleanser जिसके लिए आधा कप दूध हम में चाहिए फिर हम इसमें add करेंगे एक चमज भर के glycerine जो कि हमारे चहरे को hydration देता है उसी के साथ blackness को भी दूर करता है फिर half spoon मैंने इसमें wild turmeric की यूज किया है kitchen वाली healthy का यूज ना करें तो अच्छा रहेगा क्योंकि वो पीलापन चोड़ता है मारे चहरे पर इस mixture को आप थोड़ा सा जादा ही बनाए क्योंकि तीनो steps में हमें इस mixture की जूरत पढ़ने वाली है इस mixture से अब आप अपनी skin को wipe off करें ये आपकी skin की dirt, male, impurities को निकाल देगी plus skin को brighten up भी करती है dullness को remove करती है अगर regular basis पर आप use करते हैं तो आपकी जो dark spots भी है वो भी lighten up होंगे एक बार में तो नहीं होगी पर हाँ आपकी skin हलकी सी lighten up जरूर होगी clear जरूर दिखेगी एक बार में ही second step है हमारे face के लिए scrubbing तो उसके लिए हम लेंगे वही mixture जिससे हमने अपनी face की cleansing की थी तो उसमें से मैंने 2,5 चमच mixture ले लिया है और उसमें मैंने add किया है एक चमच चावल का आटा और एक ही चमच एड किया है coffee अच्छी तरह से इनको mix कर लो और ये जो best DIY face scrub बनकर ready है होती जा रही है या मेरी skin में problem बढ़ती ही जा रही है simple सा reason है कि आप अपनी skin को exfoliate नहीं करते time पे इसी से जो skin पर darkness या फिर pigmentation है उन्हें और भी जादा worst दिखाते हैं ये उनको remove करती है तो जब dead skin cells remove हो जाते हैं तो automatically आपकी skin bright, radiant, glowing, smooth भी दिखती है क्योंकि dead cells निकल गए है roughness जो थी वो निकल गई है इससे skin smooth दिखती है और skin polished हो जाती है skin को rub करें, rub करें then wash करें within one use आप अपनी skin में effective result देख पाऊगे और अब एक important step कि जब आप अपने चेहरे को scrub करने के बाद एक face pack apply करते हैं तो आप उसे lock करते हैं और multiple भी करते हैं glow को हफते 10 दिन में एक बार भी करेंगे तो चलेगा, ऐसा करने से क्या होता है कि जो moisture और जो glow आपके face को मिला है अब तक वो long time के लिए lock भी हो जाता है और maintain भी रहता है glow आपके face पर face pack के लिए आपको चाहिए एक चमच बेसन, एक चमच लेना है coffee, एक ही चमच आपने डालनी है मुलतानी मिठी फिर डालने एक चमच orange peel powder, एक चमच के करीब आपने डालना है lemon juice इसको अब face pack बनाने के लिए वही mixture हम इसमें add करेंगे जो हमने starting में तैयार किया था उसका कम सक करें जहां जहां पर आपको dark spots है, dullness है, pigmentation है, all over face और neck पर लगा लें इसमें जो hydration है वो मिलेगा glycerin से skin glowing और brighten up करेगी दही और coffee uneven skin को even tone करेगी इस pack से आपकी skin smooth होती है because इसमें है दही plus lemon plus glycerin का combination उसी के साथ skin tighten up होकी कमाल की क्यूंकि हमने इसमें डाला है मुलतानी मिट्टी के साथ orange peel powder भी यानि की vitamin C का source है ये pack आपकी skin की pigmentation को dark spots को totally हटा देगा रंग आपका निखरा हुआ दिखाई देगा ये pack जो मैंने आपके साथ share किया है ये combination है सारे natural ingredient का ताकि आपको इसका जो result है वो दुगनी तेजी से मिले और 100% आएगा लगाना सिर्फ 20-25 मिरिट के लिए है then wash करने के बाद आपने अपनी skin पर sunscreen ज़रूर अपलाए करना है moisturize करने के बाद आपने sunscreen लगाना है ताकि जो अब तक आपकी skin को hydration और glow जो मिला है वो long time तक आपके face पर maintain रह सके moisturizer से ही आपकी skin soft बनती है skin soft रहेगी तो wrinkles भी कम दिखाई देंगे so ये था मेरा आज का video comment करें कि आज का topic कैसा लगा वीडियो अगर अच्छी लगी है तो like, share तो जरूर करेंगे मुझे पता है check care, bye